आज से गाइडेंस बैच की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है और आगे बढ़ने से पहले इस बैच के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। आपने बैच को परचेज कर लिया हो या फिर आप परचेज करने की सोच रहे हो, दोनों के लिए इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, फर्स्ट और सेकंड मंथ में इंग्लिश की अगर मैं बात करूं तो वहां पर हमने ग्रामर पर फोकस किया है और ग्रामर के ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं। दो तीन टॉपिक्स आपके बचे हैं तो वो भी हम कवर कर लेंगे धीरे धीरे। लेकिन इस महीने से जो आपका थर्ड मंथ है, यहां से हम वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन की क्लासेस बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं। यानी अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो यहीं से पढ़ना चाहता है तो वो इस बैच को ज्वाइन कर सकता है, है ना। आप फर्स्ट और सेकंड मंथ का नहीं पढ़ना चाहते हो, नहीं ज्वाइन किया आपने और यहीं से आप पढ़ना चाहते हो, एक महीना आप ट्राई करके देखो, एक महीना पढ़ के देखो, वोकैब अच्छे से आपकी स्ट्रॉन्ग करा दूंगा, बहुत ही मतलब ज़बरदस्त हो जाएगी वोकैब। आप आगे क्लास देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। बाकी कॉम्प्रिहेंशन है ना भाई, वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन ही आपका बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है इंग्लिश में। ये दोनों अगर चीज़ें स्ट्रांग है तभी आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर कर पाओगे। ग्रामर से देखिए, ग्रामर तो दो महीने में ही आपकी कंप्लीट हो जाती है, बट ये जो दोनों पार्ट हैं आपके वोकैब के और कॉम्प्रिहेंशन के, भाई इसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है, है ना। और ये इसमें आ, मतलब ऐसा नहीं कि आप कुछ भी चीज़ें याद करके या इन चीज़ों को कवर कर लोगे, एक धीरे धीरे समय लगता है। कॉम्प्रिहेंशन की अगर बात करूँ तो कम से कम तीन चार महीने का समय आपको देना ही होगा। और जब जब तीन चार महीने कब लगते हैं, जब आप रेगुलर एक या डेढ़ घंटा इसको समय दे रहे हो। तो फिलहाल तो हम वोकैब से स्टार्ट कर रहे हैं आज की क्लास। बाकी आ, इसमें क्या होगा, रैंडमली आपकी क्लास होगी, कभी वोकैब की कभी कॉम्प्रिहेंशन की, इस तरीके से रेगुलर आपकी क्लास मिलेगी। तो जब कॉम्प्रिहेंशन का नंबर आएगा उसके बारे में आगे आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो आप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है, आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, Sparkle Education with Gaurav, clear. इस प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगी या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इस बैच की खास बात यह है कि ये हमने पर मंथ के हिसाब से चलाया हुआ है, यानी जो स्टूडेंट्स पढ़ने वाले हैं वही इसमें एडमिशन लेते हैं, ठीक है। जिनको नहीं पढ़ना होता वो स्किप कर देते हैं, तो यही एक फ़ायदा है। और इसमें क्या होता है, Doubt GROUP और आपके गाइडेंस बैच, दो ग्रुप हमने बनाए हुए। Doubt GROUP में आप डाउट पूछ सकते हो और यहाँ पर आपको टाइम टेबल और शेड्यूल वगैरह यहाँ पर भेजा जाता है आपको इस इस ग्रुप में, ठीक है ना। तो अगर आपने ये बैच ज्वाइन कर लिया है या फिर करने की सोच रहे हो तो ये दोनों ग्रुप आपको ज्वाइन करने हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम आए, ठीक है, आप इस नंबर पे, ये मेरा पर्सनल नंबर है, क्लियर, इस पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता होने चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि टाइम टेबल की बात करें तो इंग्लिश की क्लासेस आपकी नौ से ग्यारह मिलती है जी के जी एस है ना, दो से पाँच पी एम रीजनिंग की क्लासेस आपको शाम को मिलती है। इस तरीके से आपका जो शेड्यूल चल रहा है और इंग्लिश में, जीएस में, रीजनिंग में क्या क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं इस महीने में, वो आपको एक वीडियो मैंने बना करके दे दी है, उसमें आप देख सकते हो। उसके बाद एवरी संडे टेस्ट होता है, तो जो चीज़ हम पूरे वीक में पढ़ लिए होते हैं उसी में से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो आपको बिल्कुल टाइम टेबल के अकॉर्डिंग क्लासेस करनी है और रेगुलर अपना काम कंप्लीट करना है, याद करनी है चीज़ें जो भी आपको दिया जाएगा वर्क। क्लियर? तो टेलीग्राम ग्रुप में आपको अपडेट रहना पड़ेगा। क्लियर? यहीं पे आपको सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन वगैरह यहीं दी जाती है। तो इस ग्रुप को आपको ज्वाइन करना है, नहीं आपको लिंक मिल रहा तो आप इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर देना, ठीक है ना। दूसरा, एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन सभी को ऑन रखना है, वहां पर भी आपको अपडेट दे दी जाती है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन, आप सभी को समझ में आ गया होगा किस तरह से यहाँ पर आपको आगे चलना है, ठीक है, क्लियर हुआ। अब आते हैं आज की क्लास पर। देखिए आज की क्लास आपकी वोकैब की क्लास है। ये एक मैंने स्लाइड आपको दिखा रहा हूं, ये अभी हम इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे। अभी फिलहाल हम क्या करने वाले हैं, आपके जो stenographer के जो एग्जाम हुए हैं, ssc stenographer की अगर मैं बात करूं, एक सेकेंड, अभी हम क्या करेंगे स्टार्टिंग में, देखिए नॉर्मली मैं इस तरह से आपको वोकैब कराने वाला हूं, ठीक है। ये जो आपकी स्लाइड दिख रही है इसमें क्या होगा, एक वर्ड होगा, है ना, उसके साथ एक पिक्चर लगी होगी, उस वर्ड से रिलेटेड होगी वो पिक्चर, ठीक है। और उसके साथ साथ मैं एक्सप्लेन आपको करके बताऊंगा, कुछ ट्रिक होगी तो ट्रिक ट्रिक से भी याद कराने की कोशिश करूंगा, क्लियर। उसके साथ में आपको सिनोनिम्स लिखे हुए मिलेंगे उस वर्ड के, और उसी के साथ साथ आपको एंटोनिम्स भी लिखे हुए मिलेंगे। इस तरीके से कुछ रहेगा और साथ में एग्जाम्पल्स भी आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा। इस तरीके से कुछ हमारा वर्ड मीनिंग का या वोकैब की क्लासेस चलेगी। और सबसे पहले हम करेंगे अल्फ़ाबेट के आधार पर, क्लियर, यानी ए टू जेड हमें वोकैब करनी है। देखिए एक मैंने पीडीएफ बनाई हुई है वोकैब की, कम से कम 70 से 80 परसेंट वोकैब वहीं से पूछी गई है, 70 से 80 परसेंट वोकैब। आप एप्लीकेशन पे जाके देख सकते हैं, पूरी एक वोकैब है ए टू जेड वोकैब के नाम से, है ना। तो मैंने दो पीडीएफ दे रखी है, एक तो जिसमें 2018 से 2023 तक के सारे वर्ड्स हैं, एक वो पीडीएफ है, और एक मैं आ, मेरे हैंड रिटन नोट्स है, क्लियर, वो मैंने लिखे हुए हैं ए टू जेड के नाम से। इन दोनों पीडीएफ से लगभग 90 परसेंट वोकैब है, कहीं भी आपको भटकने की आवश्यकता नहीं है, क्लियर।
या ऐसे नहीं भागना कि ट्रिक के पीछे भाग रहे हो आप कि जिस वर्ड की ट्रिक है वही वर्ड याद कर रहे हो, ऐसे नहीं करना आपको। या जो ट्रिक से करा रहे हैं ऐसा नहीं करना, आपको वर्ड्स पे फोकस करना है भाई। यानी ट्रिक हो या ना हो, जो वर्ड है जो मैं आपको करा रहा हूं वो आपको याद करना ही करना है। क्लियर? क्योंकि हमें इंपॉर्टेंट वर्ड्स करने हैं, ट्रिक से नहीं करना, मतलब आ, हमारे लिए ट्रिक जरूरी नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट वर्ड जरूरी है। क्लियर? अगर किस आ, कोशिश करेंगे कि ज़्यादातर वर्ड की ट्रिक बन जाए, किसी की अगर नहीं बन रही है तो आपको वैसे याद कर लेना है, लेकिन स्किप नहीं करना। और जैसे जैसे आपको वर्क दिया जाएगा वैसे वैसे आपको करना है। ये मैंने एक एग्जाम्पल दे के बताया है कि इस तरह से कुछ हमारी क्लासेस रह, रह, रहेगी आगे। अभी फिलहाल हम क्या करेंगे, एसएससी के जितने भी, यहां पर लिख देता हूं, चलिए देखिए SSC steno, steno की बात कर रहे हैं केवल हम। SSC steno के 2017 से लेकर के 2023 तक सभी वोकैब्स आपकी पहले कराई जाएगी। क्लियर? सभी वोकैब हम करेंगे। क्लियर? तो पहले ये वाली सारी के सारी वोकैब कवर कराई जाएगी, उसके बाद जो हमारा सीन रहेगा कुछ इस तरीके से रह, रहेगा। अभी थोड़ी सी यहाँ पर क्वालिटी आपको लो दिख रही होगी, है ना, थोड़ा सा इसमें सेटिंग्स करनी पड़ेगी मुझे, धीरे धीरे आपको क्लियर चीज़ें मिलने लगेगी एक दो एक दो क्लास के बाद। क्या ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई जो मैंने आपको बताई है? इस तरीके से कुछ हमारा आगे का प्लान है और बहुत ही आसानी से सारे वर्ड मीनिंग आपको याद करा दिए जाएंगे, आपको कुछ भी परेशानी परेशान होने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। क्लियर? चलिए अब आज की क्लास को करते हैं। देखिए ये जो आज की जो क्लास है इसमें हमने जो आपका 2023 में एग्ज़ाम हुआ है 12 अक्टूबर की, 12 अक्टूबर 2023 की फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी वोकैब है वो सारी की सारी मैंने इस आ, मतलब इस क्लास में हम कवर करेंगे। और आपको क्या करना है, जितने भी वर्ड्स आपको कराए जा रहे हैं या जितने भी आपको ये एग्जाम में पूछे गए हैं, जो भी आपको कराया जा रहा है उनको अपनी नोटबुक में नोट करना है। तो सबसे पहले आपको काम क्या करना है, एक न्यू नोटबुक बनानी है। न्यू नोटबुक, क्लियर, किसकी, वोकैब की। तो वोकैब के लिए एक न्यू नोटबुक आपको बनानी ही बनानी है। और सारे के सारे वर्ड्स, जैसे ये चार वर्ड आपके सामने दिख रहे हैं, तो ये चारों के चारों वर्ड्स आपको क्या करने हैं, नोट करने हैं। और इनका मीनिंग बताऊंगा उसको भी आप नोट करेंगे। इनके साथ अगर कोई सिनोनिम मैं बताऊं तो वो भी नोट करेंगे। मतलब जो चीज़ आपको दिख रही है स्लाइड पर वो सारी की सारी आपको नोट करनी ही करनी है। क्लियर हुआ पॉइंट? सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, जो भी टेलीग्राम ग्रुप पे है टाइम टेबल देख लेना है, नोटिफिकेशंस ऑन रखने हैं और है ना, हम किस तरह से करेंगे ये मैंने आपको दिखा दिया है। दूसरी चीज, अभी हम फिलहाल क्या कर रहे हैं, SSC steno की प्रीवियस ईयर की वोकैब कवर करेंगे पहले। तो ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। और एक न्यू नोटबुक बनानी है और जो भी आपको चीज़ें कराई जा रही है उसको आपको नोट करना है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको रिवीजन करना है कम से कम तीन से चार बार, दिन में तीन से चार बार आज आप रिवाइज करोगे, इस तरीके से आपकी वोकैब बहुत अच्छे से कवर हो जाएगी। I hope कि ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब बढ़ते हैं क्लास की ओर। चलिए, सबसे पहला वर्ड है आपके सामने लिखा हुआ एक्सप्लिसिट। ठीक है, एक्सप्लिसिट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम ये देखेंगे। एक्सप्लिसिट का मतलब होता है कोई भी चीज अगर स्पष्ट है, स्पष्ट का मतलब क्या होता है, अगर कोई चीज क्लियर है, क्लियर उसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट, है ना। या फिर इसके लिए और क्या वर्ड यूज कर सकते हो स्पष्ट के लिए, जैसे कोई चीज क्या है, ऑब्वियस भी बोलते हैं ना, क्या आप, आप मतलब बहुत बार यूज करते होगे कि ऑब्वियसली, है ना, तो उसका मतलब भी क्या होता है कि स्पष्ट हूं मैं, है ना, ऑब्वियसली ये तो ऐसा ही है, तो यानी आप क्या बोलते हैं कि स्पष्ट हूं, क्लियर है बिल्कुल, है ना। तो कोई चीज एक्सप्लिसिट है यानी वो क्या है, क्लियर है, एकदम स्पष्ट है। तो इसके लिए आप एक वर्ड और लिख लेंगे ऑब्वियस। तो ये मीनिंग था इसका एक्सप्लिसिट का, ये एग्जाम में आपके पूछा गया था और इसका सिनोनिम आपसे पूछा गया था, तो आपको सिनोनिम इसका बताना था। क्लियर? तो आप मुझे बताएंगे क्या रहेगा इसका सिनोनिम। एक्सप्लिसिट का मतलब क्या होता है, स्पष्ट होता है, क्लियर यानी ऑब्वियस। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, <clears throat> देखिए ऑब्वियस यहां पर लिखा भी हुआ है, ऑप्शन नंबर थ्री। तो इसका मतलब भी क्या हो गया, स्पष्ट, स्पष्ट है ना, जो चीज क्लियर है एकदम, है ना, कुछ भी उसमें आ, मतलब पजल्ड वाली नहीं है, बिल्कुल क्लियर है, साफ साफ है, है ना। तो इसका मतलब होता है ऑब्वियस, है ना। बाकी इसकी बात करें अलग जो आपके आ, ये दिए हुए हैं वर्ड, जैसे यहां पर है, देखिए ड्रूपी का मतलब होता है झुका हुआ, झुका हुआ क्या बोलते हैं उसको, ड्रूपी। तो ड्रूपी मीन्स हो गया झुका हुआ। सारे वर्ड आपको नोट करने हैं, एक एक वर्ड आपको नोट करना है, ये ध्यान रखना, क्लियर, छोड़ना नहीं है कोई भी। ऑप्रेस का मतलब क्या होता है, देखिए ऑप्रेस किसी को दबाना, है ना, किसी पर अत्याचार करना, ये तो कॉमन वर्ड है, तो अत्याचार करना यहां पर लिखेंगे, ये सुना होगा आपने, अत्याचार करना, क्लियर, किसी को दबाना। हार्नेस का मतलब होता है, हार्नेस वैसे कवच, है ना, या फिर जो घोड़े की जो साज होती है ना, घोड़े के ऊपर जो लगाते हैं, है ना, सजाने के लिए, उसका जो कवच होता है उसके लिए भी आप यूज करते हैं। तो घोड़े की साज। इस तरीके से आपको सारे वर्ड मीनिंग लिखने हैं, ओके। तो पहला वर्ड है आपका एक्सप्लिसिट, जिसका मतलब होता है स्पष्ट यानी क्लियर, और इसके लिए आप एक वर्ड और लिखेंगे ऑब्वियस, यहां पर मैंने बताया है, और और भी लिख सकते हैं जैसे लूसिड, है ना, लूसिड। तो लूसिड का मतलब भी क्या होता है, बिल्कुल क्लियर होता है, स्पष्ट होता है। तो ये सारे वर्ड आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। सबसे पहले एक्सप्लिसिट लिखो, फिर उसके नीचे आप ये इसका मीनिंग लिखो, क्लियर, ऑब्वियस, लूसिड, है ना। तो उसके बाद आप देखिए ये सारे जो ऑप्शन है आपको लिखने हैं। और प्रेस मतलब किसी को दबाना, देखिए प्रेस से, प्रेस से ही समझ सकते हो आप, प्रेस मतलब दबाना होता है, क्लियर। और ऑप्रेस का मतलब होता है अत्याचार के रूप में जो दबाना है ना, दबाव डालते हैं किसी के ऊपर, तो उस टाइप से मीनिंग हो जाएगा। और ऑब्वियस तो मैंने आपको बता ही दिया है, स्पष्ट। हार्नेस मतलब कवच होता है, है ना। उसके बाद चलिए ये सारे वर्ड्स आपको नोट कर लेने हैं, और जब ये क्लास कंप्लीट हो जाएगी तो एक दो बार आपको ज़रूर रिवाइज करना है, तभी याद रहेंगे वर्ड। क्लियर हुआ पॉइंट? आगे बढ़े, और ये सारे के सारे फर्स्ट शिफ्ट के ही हैं, बारह अक्टूबर की। चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपका वर्च्यू। नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका? वर्च्यू। तो वर्च्यू का मीनिंग क्या होता है? वर्च्यू का मतलब होता है अच्छे गुण, अच्छे गुण, अच्छे गुण मतलब सदाचार, सदाचार उसको बोलते हैं वर्च्यू, सदाचार। क्लियर? अच्छे गुण, सदाचार, उसको क्या बोलते हैं? वर्च्यू। इसके लिए आप लिख सकते हैं जैसे मॉरलिटी, मॉरलिटी, क्लियर। मॉरलिटी का मतलब भी क्या होता है? सदाचार, है ना, अच्छा, अच्छा आचरण, या good behaviour, good behaviour, good behaviour मतलब अच्छा आचरण। तो इसलिए इस तरह से आप यूज करेंगे। वर्च्यू का मीनिंग क्या हो गया? मॉरलिटी, गुड बिहेवियर। देखिए ये जो आपको अभी तक मैंने दो वर्ड बता दिए हैं भाई, दोनों के दोनों वर्ड्स आपको मिल जाएंगे उसी पीडीएफ में जो मैंने अपने हाथ से लिखी है, आप उसको पढ़ के देखना, क्लियर। उसमें ये दोनों वर्ड्स मिल जाएंगे, और आगे जितने भी सत्रह से अट्ठारह वर्ड्स हैं सारे के सारे आपको उसी में मिल जाएंगे, एक भी बाहर से नहीं मिलेगा अगर दोनों पीडीएफ को अगर आप मिला ले तो। क्लियर? तो आपको एक जगह पर फोकस रखना है, ऐसा नहीं कि ये बुक भी खरीद लो, वो भी खरीद लो, यहाँ से भी पढ़ लो, वहाँ से भी, एक जगह फोकस करो। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको मैं यहीं से पढ़ना है, जहाँ से भी पढ़ो एक जगह से फोकस करके पढ़ो, इधर उधर ज़्यादा मत भटकना। वोकैब में आप एक चीज़ को बार बार पढ़ोगे तभी जाके आपकी वोकैब स्ट्रांग होगी। और अगर आप दस चीज़ों को पढ़ने लगे, है ना, और एक भी चीज़ आपने उसमें अच्छी नहीं, अच्छे से नहीं पढ़ी है तो फिर थोड़ी दिक्कत होगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है वोकैब के मैटर में।
ओके, क्लियर हुआ पॉइंट। तो हम आते हैं अपने वर्ड पे। वर्च्यू का मतलब होता है अच्छे गुण, मॉरलिटी यानी गुड बिहेवियर, अच्छा आचरण, उसको हम बोलते हैं वर्च्यू। इसका एंटोनिम आपसे पूछा गया था एग्जाम में, तो वाइस का मतलब होता है बुराई, है ना। वाइस मतलब होता है किसी में दोष होना या बुराई, है ना, बुराई उसको बोलते हैं क्या, वाइस। या फिर एक होता है वाइस, आपने सुना होगा वाइस प्रेसिडेंट, है ना, वाइस चांसलर, तो उपाध्यक्ष, है ना, इसका मीनिंग उपाध्यक्ष से भी होता है। तो हमें फिलहाल इसका एंटोनिम चाहिए था अच्छे गुण सदाचार का, तो दोष या बुराई, यही इसका आंसर हो जाएगा। एग्जाम में यही आपका आंसर था। बाकी के जो आपके आ, अलग जो वर्ड हैं उनकी भी मीनिंग देख लेते हैं क्या है। जैसे प्रीसाइज का मतलब क्या होता है, प्रीसाइज का मतलब होता है अप्रोप्रिएट, बिल्कुल सटीक, है ना, सटीक यानी अप्रोप्रिएट, अप्रोप्रिएट। और, और एक्वायर का मतलब होता है किसी चीज को प्राप्त कर लेना, एक्वायर मीन्स प्राप्त करना, है ना, यानी ऑब्टेन कर लेना। ऑब्टेन का मतलब भी क्या होता है, प्राप्त करना या गेन, गेन तो आपने सुना होगा, या फिर रिसीव, है ना, रिसीव तो आपको पता ही है। गेन मतलब प्राप्त करना, गेन, रिसीव, ऑब्टेन, तो ये सारे के सारे मीनिंग क्या है, एक्वायर से रिलेटेड है, यानी प्राप्त कर लेना, है ना। इस स्टॉट का मतलब अभी चलिए इसको बाद में हम देखेंगे, अभी मुझे इसका मीनिंग याद नहीं आ रहा। चलिए बाकी आगे बढ़ते हैं। तो सारे वर्ड्स आपको नोट कर लेने हैं अपनी नोटबुक में। ओके, क्लियर हुआ पॉइंट, और बार बार इसको पढ़ना है। चलिए एक बार और रिवाइज करा देते हैं। वर्च्यू हमने वर्ड यहाँ पर देखा, एग्जाम में आपके पूछा गया है। वर्च्यू का मतलब होता है गुड बिहेवियर, यानी अच्छे गुण, यानी सदाचार, मॉरलिटी, है ना। तो इन सब का मीनिंग क्या होता है, अच्छे गुण से होता है। और इसका अपोजिट आपसे पूछा गया था, तो अपोजिट क्या हो जाएगा, बुराई, है ना, बुरे गुण वाला। तो इसका मतलब क्या होगा, ये जो ऑप्शन आपका ए है ये आपका आंसर हो जाएगा, दोष, बुराई। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, ये भी आपके पीडीएफ में मिल जाएगा बहुत आसानी से। स्पिल द बीन्स, मैं आपको दिखाता लेकिन उसमें बहुत समय लग जाएगा उसको सर्च करने में, इसीलिए, वरना यहीं पे आपको दिखा देता। देखिए स्पिल द बीन्स का मतलब होता है रहस्य उजागर कर देना, रहस्य उजागर कर देना। थोड़ा सा ये जो आपको वर्ड मीनिंग है थोड़े से ब्लर दिख रहे होंगे, लेकिन धीरे धीरे सारी चीजें ठीक हो जाएगी, तो इस पर आपको ज्यादा फोकस नहीं करना। चलिए स्पिल द बीन्स का मतलब होता है रहस्य उजागर कर देना, यानी रिवील द सीक्रेट. रिवील मतलब उजागर कर देना, सीक्रेट मतलब रहस्य, है ना, रहस्य, रिवील मतलब उजागर।
ठीक है ना। इस तरीके से option C is the right answer. Reveal a secret यानी रहस्य उजागर कर देना, तो बहुत अच्छा आइडिया में कई बार पूछा गया है। Question number next, misconception. Misconception easy word है, आप सबको पता होगा। मिसकॉन्सेप्शन का मीन्स क्या होता है। मिसकॉन्सेप्शन, देखिए कॉन्सेप्शन यानी गलतफहमी, मिसकॉन्सेप्शन का मतलब होता है गलतफहमी, तो गलतफहमी, गलतफहमी ये होता है इसका मीनिंग। मिसकॉन्सेप्शन यानी मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग, ओके। तो ये भी इसका मतलब क्या हो गया, मिसकॉन्सेप्शन मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग, यानी किसी के बारे में आपको गलतफहमी हो गई है, उसको बोलेंगे मिसकॉन्सेप्शन, ओके। या इल्यूजन भी बोल सकते हैं। इल्यूजन थोड़ा सा भ्रम के सेंस में आ जाएगा, है ना। तो भ्रम, भ्रम भी आपको गलतफहमी पैदा कर सकता है, तो इल्यूजन भी आप बोल सकते हैं, इल्यूजन, है ना। या इल्यूजन से रिलेटेड ही एक वर्ड है डिल्यूजन। दोनों का मीनिंग क्या है, सेम है। दोनों का मीनिंग क्या है, सेम है। क्या होता है, भ्रम। तो भ्रम से रिलेटेड हो जाएगा इल्यूजन और डिल्यूजन, ठीक है। तो इस तरीके से मिसकॉन्सेप्शन का मीनिंग क्या हो गया आपका, गलतफहमी। और इसके अगर एंटोनिम की बात करें, देखिए इल्यूजन यहाँ पर है, इसका मतलब अभी मैंने आपको बताया है भ्रम होता है। हेलुसिनेशन का मतलब भी यही होता है भ्रम। हेलुसिनेशन का भी मतलब होता है इल्यूजन, भ्रम, है ना, यही होता है इसका मतलब भी। या माया, है ना, माया आपने सुना होगा, है ना, तंत्र मंत्र वाला जो होता है, हेलुसिनेशन, माया यानी इल्यूजन, इल्यूजन, ठीक है। तो इसका मीनिंग भी यही होता है। फैलेसी का मतलब भी भ्रम से ही रिलेटेड है, फैलेसी। सर्टेनिटी का मतलब होता है निश्चितता, क्या हो जाएगा, निश्चितता। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका एंटोनिम हो जाएगा। एक तरफ तो आप गलतफहमी पाल रहे हो, एक तरफ आप निश्चित हो, है ना, दोनों एक आपस में क्या है, अपोजिट है ना, है ना। यानी यहां पर आप लिख सकते हैं एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, ठीक है, यानी निश्चितता। तो इस तरीके से आपका ये मीनिंग हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, under the weather, under the weather, ठीक है। अंडर द वेदर का मतलब क्या हो जाएगा, एक मतलब जो मौसम चेंज होता है उस समय हम थोड़े से बीमार हो जाते हैं, तो वही ये मीनिंग है इसका, क्लियर। यानी मौसम बदलने की वजह से, लिखेंगे हिंदी में, मौसम बदलने की वजह से, की वजह से, वजह से थोड़ा बीमार, वजह से थोड़ा बीमार, थोड़ा बीमार। ओके, अंडर द वेदर का मतलब क्या हो गया? मौसम बदलने की वजह से थोड़ा सा बीमार हो जाना, उसके लिए हम यूज करते हैं इस ईडियम का अंडर द वेदर। ओके, तो सिकनेस, देखिए माइनर सिकनेस ये आपको दिया हुआ है, यही इसका आंसर था। और ये आपको ईडियम्स मिल जाएगा इजीली उसी पीडीएफ में जिसकी मैं बात कर रहा हूं। इन फैशन का मतलब होता है प्रचलन में, प्रचलन में, फैशन मतलब प्रचलन है ना, तो इन फैशन मतलब प्रचलन में। और इसमें से किसका वो मीनिंग है ये आपको बताना है। तो इन वोग, इन वोग मतलब क्या होता है? प्रचलन में, प्रचलन, ये भी ईडियम है, है ना, प्रचलन में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, देखिए ब्रेव यहां से पूछा, आपसे पूछा गया है। भाई ये सारे वर्ड्स मैं कह रहा हूं, सारे वर्ड्स आपको ब्रेव आपको उसी पीडीएफ में मिल जाएगा जो मेरी हैंड रिटन नोट्स है। आप टेली, टेलीग्राम पे आपको ढूंढनी पड़ेगी, लेकिन एप्लीकेशन पर आपको इजीली मिल जाएगी वो। तो फ्री पीडीएफ वाले सेक्शन में जाकर के एक बार आप देख लेना। जो न्यू स्टूडेंट्स है उनकी बात कर रहा हूँ, जो पुराने हैं उनको तो ऑलरेडी दी हुई है मैंने, है ना, फर्स्ट और सेकंड मंथ में। तो ब्रेव मीन्स होता है बहादुर, ब्रेव मीन्स क्या होता है? बहादुर, है ना। जो व्यक्ति बोल्ड हो यानी ताकतवर, बहादुर, डेयरिंग हो, किसी से ना डरता हो, डेयरिंग, ठीक है, यानी फियरलेस, फियर मतलब होता है डर, और फियरलेस हो गया मतलब कोई डर नहीं है, क्या है वो? निडर है, निडर, ठीक है, उसको बोलते हैं ब्रेव यानी बहादुर। समझ में आया मीनिंग? ब्रेव मीन्स क्या होता है? बहादुर यानी बोल्ड पर्सन जो किसी से ना डरता हो, डेयरिंग, क्लियर। फियरलेस, फियर मतलब डर, और फियरलेस क्या हो जाएगा? बिल्कुल निडर व्यक्ति, क्या हो जाएगा? ब्रेव। इसका एंटोनिम आपको बताना है, तो ये रहा एंटोनिम। कावर्ड मतलब होता है कायर, डरपोक, डरपोक, ठीक है, इसको बोलते हैं कावर्ड। ओके, तो इसका आंसर तो हो जाएगा तीसरा आंसर क्या हो जाएगा? कावर्ड यानी डरपोक, फियरफुल, फियरफुल हो जाएगा ना भाई। एक व्यक्ति क्या है? ब्रेव है, किसी से नहीं डर रहा, फियरलेस है, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फियरफुल यानी जो डरपोक है। फियरलेस का मतलब अभी मैंने आपको बताया है, बिल्कुल निडर व्यक्ति, कोई डर नहीं है, निडर है बिल्कुल। मूविंग का मतलब होता है जो चीज गतिशील हो, गतिशील, मूविंग, उसके बाद एडल्ट्रेस, एडल्टरस मतलब अवस्था समझ लीजिए, है ना, एडल्ट, एडल्ट की अवस्था, एडल्टरस, तो ये भी हो जाएगा इसका मीनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं और आई होप कि ये सारे वर्ड्स आपको समझ में आ गए होंगे। जो मेन वर्ड है ब्रेव है, इसका मीनिंग क्या है आपसे, इसका सॉरी एंटोनिम पूछा गया था। सबसे पहले आपको वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए क्या होता है। ब्रेव मीन्स बहादुर, ऐसा व्यक्ति जो किसी से ना डरता हो, डेयरिंग व्यक्ति, है ना, बोल्ड पर्सन, फियरलेस, कोई डर नहीं उसके अंदर। तो इसका एंटोनिम हो जाएगा जो व्यक्ति कायर हो, डरपोक हो, फियरफुल हो, क्लियर, यानी कावर्ड। तो C is the right answer. Next question है, और ये आपको ये जो आपकी शिफ्ट है बारह अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट जिसकी हम अभी वोकैब पढ़ रहे हैं, इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel पर अपलोड मतलब कर दी जाएगी और वहां से आप देख लेना। ओके, चलिए, hit the nail on the head, hit the nail on the head, इसका मीनिंग क्या होगा? इसका मीनिंग होता है, ईडियम है आपका, सच्चाई बता देना, सच्चाई बता देना। एक सेकेंड गलत हो गया ये। इसका मीनिंग क्या होगा? सच्चाई, सच्चाई बता देना, ठीक है। Hit the nail on the head, nail मतलब कील होती है वैसे, क्लियर। जब मैं आपको ईडियम्स कराऊंगा तो ईडियम्स में तो ये समझ लीजिए आप मतलब हजार ईडियम्स एक महीने में याद कर सकते हो, बहुत आसानी से ईडियम्स याद होते हैं, क्लियर। स्टोरी बता बता के आपको सारे याद करा दूंगा। फिलहाल अब अभी जो हमारा फोकस है वो प्रीवियस ईयर की वोकैब को कवर करने का रहेगा। तो hit the nail on the head का मतलब फिलहाल क्या होता है, इसका मीनिंग याद रखेंगे, सच्चाई बता देना, यानी स्पीक और एक्ट प्रीसियसली, है ना, यही इसका मीनिंग हो जाएगा, क्लियर। यानी सच सच, है ना, जो भी सच बात है वही क्लियर, एकदम क्लियर कट बोल देना। तो ये इसका आंसर है, स्पीक और एक्ट प्रिसाइजली, यही इसका क्या हो जाएगा, मीनिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है ह्यूमैनिटी, सॉरी ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का मतलब क्या होता है, इसका एंटोनिम आपको बताना है और ये भी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। आ, आपकी उसी जो मैंने पीडीएफ्स बनाई हूँ सारे वर्ड्स आपको लगभग 90% इस शिफ्ट के 90% आपको वोकैब वहीं से मिल जाएगी इजीली, ठीक है ना। मतलब कोई भी इसमें ऐसा जो वर्ड नहीं है जो बहुत मतलब अलग लेवल, अलग ही लेवल से पूछ लिया गया हो, लगभग आपको वहीं से नॉर्मल जो वर्ड्स आपके रिपीट होते रहते हैं वही है। आगे बढ़ते हैं, ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का मतलब क्या होता है, सॉरी ह्यूमिलिटी, यहाँ पर ह्यूमिलिटी है, ह्यूमिलिटी नहीं, यहाँ पर ह्यूमैनिटी ये वर्ड पूछा गया था, ह्यूमिलिटी नहीं है, यहाँ पर लिखेंगे ह्यूमैनिटी, है ना। ये वर्ड आपका पूछा गया था ह्यूमैनिटी, इसका मीनिंग आपको बताना है, ठीक है, क्या होता है। ह्यूमैनिटी का एंटोनिम आपसे पूछा गया था, ठीक है। ह्यूमैनिटी का मतलब होता है इंसानियत। क्या होता है? इंसानियत, है ना। इंसानियत का मतलब तो आप समझते होंगे, मतलब मैनकाइंड, जो व्यक्ति दूसरों की मदद के लिए हमेशा तैयार रहे, दूसरों का अच्छा चाहे, मतलब उसकी मदद करे, किसी की भी मदद करता हो, है ना, जो हमेशा अच्छा सोचता हो दूसरों के बारे में। यानी अगर कोई व्यक्ति कहीं पे कहीं पे मान लीजिए बीमार होके पड़ गिर गया या मतलब चोट लग गई तो उसको उठा करके हॉस्पिटल ले जाएगा। अगर कोई व्यक्ति बीमार है उसकी दवाई के लिए पूछेगा, तो ये इंसानियत होती है ना। कोई व्यक्ति भूखा है तो उसको खाने के लिए पूछेगा, तो ऐसा व्यक्ति क्या होता है? ह्यूमैनिटी, उसको बोलते हैं ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत, मैनकाइंड। इसका आपको एंटोनिम बताना था, तो एंटोनिम क्या हो जाएगा? एरोगेंस हो जाएगा ना, घमंडी, है ना, घमंड, घमंड, ठीक है, एरोगेंस इसका आंसर हो जाएगा, एंटोनिम आपसे पूछा गया था। और हम्बल का मतलब क्या होता है? हम हम्बल मीन्स होता है विनम्र, विनम्र स्वभाव का व्यक्ति, ठीक है, यानी मॉडेस्ट, मॉडेस्ट या मीक, मॉडेस्ट या मीक, ये भी आपको याद रखने हैं। हम्बल मीन्स क्या हो गया? विनम्र, है ना, बहुत विनम्र स्वभाव का व्यक्ति, हम्बल, हम्बल पर्सन, तो मॉडेस्ट या मीक, है ना। इंडोमिटेबल का मतलब क्या होता है? जो न बदले, यानी न बदलने वाला, न बदलने वाला, उसको बोलते हैं इंडोमिटेबल। क्लियर हुआ ना? तो ये सारे वर्ड्स आपको अच्छे से याद करने हैं। ह्यूमैनिटी मतलब इंसानियत, मैनकाइंड, क्लियर। हम्बल मतलब विनम्र यानी मॉडेस्ट, मीक, एरोगेंस घमंड, इन इंडोमिटेबल मतलब नया बदलने वाला। नेक्स्ट आपका वर्ड है डाइवल्ज, ये भी आपका एग्जाम उसी में है जो आ, मैंने मेरे हैंड रिटर्न नोट्स मैंने बनाए हुए हैं वोकैब के, उसमें ये वर्ड आपको मिल जाएगा। अभी तक कोई वर्ड ऐसा नहीं जो उसमें ना मिलेगा आपको, सारे मिल जाएंगे, ठीक है, सभी वर्ड्स आपको मिल जाएंगे उसमें। डाइवल्ज का मतलब क्या होता है? डाइवल्ज का मीन्स क्या होता है ये आपको बताना है, और इसमें आपसे पूछा गया है एंटोनिम, ठीक है। तो डाइवल्ज का मतलब होता है, पहले तो मीनिंग आपको पता होना चाहिए। डाइवल्ज का मीनिंग क्या होता है? रहस्य उजागर कर देना, रहस्य खोलना, ठीक है, या रहस्य उजागर कर देना क्या होता है? डाइवल्ज होता है। और अभी इसके लिए हमने एक ईडियम्स पढ़ा है, spill the bean, spill the beans, अभी तो हमने पढ़ा है पीछे, यानी reveal the secret, reveal the secret अभी हमने पीछे पढ़ा था, है ना। स्पिल द बीन्स, ये एग्जाम में अब, मतलब इडियम्स भी आया था इसी शिफ्ट में, और इसका मीनिंग भी आपसे पूछा गया है, डाइवल्ज, रहस्य खोलना। क्लियर, आपको बताना है क्या, एंटोनिम बताना है इसका। डाइवल्ज का एंटोनिम क्या हो जाएगा? कंसील। कंसील का मतलब होता है छिपा कर रखना, छिपाना। कंसील मतलब होता है छिपाना, है ना, हाइड रखना, सीक्रेट रखना, ठीक है, सीक्रेट रखना किसी भी चीज को, यानी छिपा कर रखना। भाई एक तो हो गया रहस्य उजागर कर देना, डाइवल्ज, और एक है किसी चीज को छिपा कर रखना, तो दोनों क्या हो गए, अपोजिट हो गए ना एक दूसरे के, यानी इसका एंटोनिम हो गया कंसील। कल्प्रीट का मतलब होता है अपराधी, क्या होता है? अपराधी। कल्प्रीट मीन्स अपराधी। एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन आपने बहुत बार सुना होगा, अमल में लाना, अमल में लाना। एग्जीक्यूशन मीन्स होता है अमल में लाना। ऑप्टिंग, ऑप्टिंग का मतलब चुनना, चुनना। क्लियर। ऑप्शन आपने सुना होगा वर्ड, मतलब सुना क्या आपने, आपको पता ही है ऑप्शन मतलब क्या होता है, जहां पे आप चुनाव करते हैं, है ना, मतलब एक से ज्यादा जहां पर चीजें हो, आप उनमें से आपको चुनना हो, ऑप्शन होता है, उसी को तो ऑप्शन बोलते हैं। तो ऑप्शन से ये वर्ड बना ऑप्टिंग, है ना, यानी चुनना। क्लियर हुआ? या पसंद करना, पसंद करना, ये भी आप लिख सकते हैं, चुनना या फिर पसंद करना। I hope कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी। और ये आपको ध्यान रखना है कि रिवीजन आपको बार-बार करना है। जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे उतनी ज़्यादा वोकैब आपको याद रहेगी। और बीच-बीच में आपसे आपका टेस्ट होता रहेगा संडे वगैरह को, और बहुत जल्दी क्विज वगैरह भी स्टार्ट करेंगे। तो अभी थोड़े सी मतलब समय लग रहा है चीज़ों में, लेकिन आपको बहुत ही अच्छे लेवल की चीज़ें आगे देखने को मिलेगी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपसे पूछा गया था कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट का आपसे, अ, जो है आपसे पूछा गया था। कंटेंट में, अ, इसका मीनिंग क्या होता है कंटेंटमेंट का? संतोष, यानी सेटिस्फैक्शन। संतोष मतलब सेटिस्फैक्शन, ये होता है इसका मीनिंग, है ना। कंटेंटमेंट मतलब हो गया संतोष यानी सेटिस्फैक्शन। जो व्यक्ति सेटिस्फाइड है, खुश है, मतलब कोई उसको परेशानी नहीं है, वो खुश है, कोई दिक्कत उसको नहीं है, कंटेंटमेंट। और इसका एंटोनिम हो जाएगा सैडनेस, यानी दुखी। सैडनेस मतलब दुख, दुख कह सकते हैं भाई। एक तरफ तो व्यक्ति क्या है, सेटिस्फैक्शन यानी संतोष, बिल्कुल आरामदायक, कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है, खुशी है, खुश है वो व्यक्ति। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा भैया? सैडनेस हो जाएगा ना, यानी दुख हो जाएगा। क्लियर हुआ पॉइंट? ग्रेट, ग्रेट मतलब होता है महान, और ग्रेटनेस का मतलब हो जाएगा महानता। क्या हो जाएगा? महानता।
उसी तरीके से प्लीजर, प्लीजर मतलब होती है खुशी, खुशी, ठीक है, प्लीजर मतलब खुशी। और मीननेस मतलब क्या हो गया, मीन मतलब दरिद्रता से रिलेटेड है, है ना, तो दरिद्रता या फिर कमी, कमी के लिए भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये इसका मीनिंग हो गया सभी वर्ड्स का। नेक्स्ट है आपका बेनिफिशियल। एग्जाम में पूछा गया था आपको बेनिफिशियल का सिनोनिम बताना था, क्या रहेगा बेनिफिशियल का सिनोनिम, ठीक है। पहले तो इसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। बेनिफिशियल होता है लाभकारी, क्या होता है लाभकारी या फिर फायदेमंद, फायदेमंद है ना, फायदा, जो चीज फायदा पहुंचाए, आपकी मदद करे, आपके लिए लाभकारी हो, उसको बोलते हैं बेनिफिशियल। यानी यहां पर हो जाएगा इसका सिनोनिम आपसे पूछा गया है, है ना, मदद, हेल्पफुल मतलब मददगार, ठीक है। तो ये इसका मीनिंग हो जाएगा यहाँ पर मददगार। आ, उसके बाद अगर मैं बात करूँ, देखिए यहाँ पर कर्नल मत, आ, कर्नल मीन्स क्या हो गया यहाँ पर, ये गिरी से रिलेटेड है, जैसे गिरी हो गया या किसी चीज़ का दाना होता है ना, उसको हम कर्नल बोलते हैं। आ, विंसम का मतलब क्या होगा, विंसम का मतलब होता है आनंदमय, क्या होगा आनंदमय, ठीक है, यानी आनंद से भरा, आनंद से भरा, ठीक है। प्लीजेंट, प्लीजेंट मतलब भी क्या होती है, खुशी होती है। और स्ट्रेंगल का मतलब क्या हो गया, गला घोटना, गला घोटना, ठीक है, गला घोटना या फिर किसी को दबाना, ठीक है, स्ट्रेंगल बोलते हैं उसको, गला घोटना, किसी का आप गला दबा रहे हो, है ना, गला घोट रहे हो, तो स्ट्रेंगल मीन हो गया उसका मीनिंग। आगे है मेक मी एक्सट्रीमली एंग्री। भाई ये ईडियम्स का ना, अ, मतलब किसी ईडियम का ये मीनिंग दिया हुआ है, ईडियम का मीनिंग दिया हुआ है और आपको ये बताना है कि किस ईडियम का मीनिंग दिया हुआ है, ठीक है। तो किस ईडियम का है, ये हो जाएगा आपका drive me up the wall, यानी मेक मी एक्सट्रीमली एंग्री, यानी मुझे मतलब क्रोधित करना, ठीक है, क्रोध में लाना, ये इसका मीनिंग है किसका, drive me up the wall. आगे है नेक्स्ट है टॉफी नोज्ड। टॉफी नोज्ड का मीनिंग क्या हो गया, ठीक है, ये वेरी नहीं होगा टॉफी नोज्ड का, चलिए इसको मैं आ, बाद में बताऊंगा आपको, क्लियर, अभी मुझे याद नहीं आ रहा। तो टॉफी नोज्ड, चलिए इसको ग्रुप में हम शेयर कर देंगे, मतलब शेयर कर दूंगा मैं आपको, इसका मीनिंग आपको बता दिया जाएगा। आ, ये आपको मतलब थोड़ा सा अलग हटके आपका ईडियम है, नया ईडियम समझ लीजिए, है ना। मैंने तो पीछे पढ़ा नहीं है ये ईडियम, ना ही आपको उस नोटबुक में जो मैंने आपको नोट्स दिए हैं पीडीएफ वाले में, उसमें भी नहीं मिलेगा आपको, क्लियर। तो कोई नहीं, आपको ग्रुप में बता दिया जाएगा, इस पर मैंने ध्यान नहीं दिया था। आगे बढ़ते हैं, आगे है आप देखिए इस तरह से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक आपसे सेंटेंस दिया हुआ है और यहाँ पर ब्रैकेट में दिया हुआ है और इसमें आपसे पूछा गया कि इसका एंटोनिम क्या होगा। यहाँ पर एंटोनिम आपको वो लिखना था। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए डिफेस का मीनिंग क्या होगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि डिफेस का मीनिंग क्या होगा। डिफेस, देखिए फेस मतलब किसी का चेहरा होता है और अगर मैं उससे पहले डी लगा दूं, डी यानी डी फेस, तो इसका मतलब ये हो गया कि किसी को आप बदनाम करने की कोशिश कर रहे हो। क्लियर? तो डिफेस का मतलब हो गया बदनाम करना। क्या करना? बदनाम करना। भाई फेस मतलब क्या हो गया, किसी आ, कोई व्यक्ति चर्चित है, चर्चित है यानी उसकी उसकी रेपुटेशन बनी हुई है, है ना, लोग उसको जानते हैं। लेकिन अगर डी लगा दिया यानी उसका उल्टा हो जाएगा, तो फिर क्या हो गया, उसकी खराब रेपुटेशन यानी बदनाम, है ना, बदनाम उस सेंस में हम यूज करेंगे। तो बदनाम करना, डी फेस। और इसका आपसे एंटोनिम पूछा गया है तो रिगार्ड हो जाएगा। देखिए सम्मान, रिगार्ड मीन्स क्या हो गया, सम्मान करना, ठीक है। रिगार्ड मतलब क्या हो गया, सम्मान। और फैक्ट तो आपको पता ही है, तथ्य को बोलते हैं, है ना, सत्य कोई चीज है, फैक्ट। बिल्ड मतलब निर्माण करना, बिल्ड मतलब निर्माण करना कह सकते हैं यहाँ पर, निर्माण या बनाना किसी चीज को। डायमेंशन का मतलब होता है आयाम, डायमेंशन या फिर परिमाण किसी भी चीज का, उसको बोलते हैं डायमेंशन, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एप्रीहेंशन, ये आपसे पूछा गया था, इसका सिनोनिम आपको बताना है एप्रीहेंशन का। एप्रीहेंशन का मीन्स क्या होता है सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए। तो डाउट यानी शंका, एप्रीहेंशन के लिए आप यूज कर सकते हैं, इसका मीनिंग ये होता है डाउट या शंका। और आ, या फिर डर के सेंस में आप आ, इसको यूज कर सकते हैं। तो इसका जो आपका सिनोनिम हो जाएगा फियर से रिलेटेड है। क्लियर? इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, डर से रिलेटेड भी हो जाएगा, यानी फियर, ओके ना, एप्रीहेंशन। और बारबेरस का मतलब क्या होता है, असभ्य। बारबेरस मतलब असभ्य व्यक्ति, ठीक है ना, असभ्य यानी ब्रूटल, ब्रूटल मतलब असभ्य या रूथलेस, रूथलेस भी आप बोल सकते हो, रूथलेस है ना, ये भी क्या हो जाएगा, असभ्य के सेंस में आएगा। मिथ तो आपको पता ही है, मिथ मतलब मिथ ही होती है। उसके बाद करेज, करेज मतलब साहस, करेज मीन्स क्या हो गया, साहस, और फियर मतलब डर, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको याद करनी है। और आगे है देखिए ट्रायम्फ मतलब होता है, ट्रायम्फ मतलब जीत के लिए बोलते हैं ना, जीत का आनंद। ट्रायम्फ मतलब जीत का आनंद कह सकते हैं, जीत का आनंद।
या फिर जीत कह सकते हैं ना, सीधा सीधा कोई बड़ी विजय हासिल करना, ठीक है, कोई बड़ी जीत हासिल करना, विजय, ठीक है, उसको बोलते हैं ट्रायम्फ। और इसका आपसे एंटोनिम पूछा गया है तो क्या हो जाएगा? डिफीट। डिफीट वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है हारना या हार। क्लियर? डिफीट मतलब हार और विक्ट्री मतलब होती विजय। विक्ट्री मतलब विजय, यानी सिनोनिम अगर पूछता तो विक्ट्री हो जाता, लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा गया है एंटोनिम, जो कि हो जाएगा आपका डिफीट। माइलस्टोन का मतलब आपको पता है, मील का पत्थर, मील का पत्थर है ना, माइलस्टोन है ना, एक मतलब एक बड़ा हिस्सा, किसी भी चीज़ की बड़ी, बड़ा हिस्सा उसको माइलस्टोन बोलते हैं। इंस्ट्रूमेंट यानी उपकरण, ये तो आपको पता ही है, उपकरण। ओके, तो ये सारे वर्ड्स मीनिंग आपको याद रखने हैं, रिवाइज करने हैं। उसके बाद है नेक्स्ट है आपका अनससेप्टिबल। अनससेप्टिबल ये आपसे पूछा गया था पैसेज में, तो एक पैसेज दिया गया था और इसका मीनिंग आपसे पूछा गया था कि पैसेज के अकॉर्डिंग इस वर्ड का मीनिंग क्या होगा। पैसेज के अकॉर्डिंग वैसे इसका मीनिंग क्या होता है? असंवेदनशील, असंवेदनशील, तो ये इसका मीनिंग है वैसे तो नॉर्मली, है ना, लेकिन पैसेज के रेफरेंस में पूछा गया था, यानी पैसेज दिया हुआ था और वहां से आपसे पूछा गया था कि इसका एंटोनिम क्या रहेगा। तो यहाँ पर इसका जो आंसर दिया था वो दिया था वल्नरेबल, है ना, इसका आंसर ये दिया हुआ है आंसर की में वल्नरेबल। इसका मीनिंग तो वैसे आलोचनीय होता है, आलोचनीय, ठीक है। अब ये आंसर दिया हुआ है इसका एंटोनिम के रूप में, है ना। बाकी अप्रोक्सीमेटली मतलब लगभग, लगभग, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली नॉर्मल वर्ड है। इन्वेंशन का मतलब होता है, सॉरी इंटरवेंशन है ना, इंटरवेंशन का मतलब होता है हस्तक्षेप। क्या होता है? हस्तक्षेप, ठीक है। इंटरप्शन आपने सुना होगा, इंटरप्शन तो उसी से मिलता जुलता वर्ड है, है ना, इंटरप्ट है ना, कहते नहीं कि इंटरप्ट क्यों कर रहे हो, तो इंटरप्शन हो गया वो भी, यानी हस्तक्षेप करना। डेवलपमेंट मतलब विकास, आपको पता है। ओके, तो यही थे आपके, ये आपके लगभग अट्ठारह, अट्ठारह वर्ड मीनिंग आपसे पूछे गए हैं, अट्ठारह वर्ड मीनिंग टोटल, है ना। आपके ये एक शिफ्ट में अट्ठारह वोकैब आपसे पूछी गई है, एंटोनिम, सिनोनिम और इडियम्स को मिला करके। तो ये सारी वोकैब आपकी थी बारह अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट की, है ना, इसका पीडीएफ भी आपको Telegram channel पर अपलोड कर दिया जाएगा, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। तो समझ में आई ये सारी वर्ड मीनिंग आपको, है ना, अच्छे से आप इसको रिवाइज करेंगे, नोट कर ली होगी आपने मेरे साथ साथ, और इसको कम से कम दो से तीन बार रिवाइज करना है अगली क्लास तक, ठीक है, तभी जाके आपके माइंड में ये सारी चीज़ें रहेगी। और धीरे धीरे मैं आपको जब यहाँ पर आएंगे ना हम इस तरह से जब हम वोकैब पढ़ेंगे तो बहुत मज़ा आएगा आपको पढ़ने में, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, यानी आपको ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा आपके दिमाग पर, बस क्लास देखनी होगी और बहुत ही आसानी से आप सारी चीज़ देखते ही देखते कम से कम साठ सत्तर परसेंट आपको देखते ही देखते ही याद हो जाएंगी चीज़ें। बाकी की चीज़ें आप रिवाइज करके करोगे, खुद से भी याद करने की कोशिश करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी वोकैब यहाँ से मैं याद कराऊंगा। क्लियर? इस तरीके से तो धीरे धीरे आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। अभी सबसे पहला हमारा टारगेट यही है कि सबसे पहले हम <clears throat> SSC steno के सारे वर्ड मीनिंग को कवर करेंगे, है ना, ताकि आपको एक आइडिया लगे कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, किस लेवल की वोकैब पूछी जाती है। तो I hope कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी और ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई है ये भी आपको समझ में आई होगी। ओके, तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में। और जो बच्चा न्यू है, है ना, एडमिशन लेना चाहता है तो आप इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। एक सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ फीस है, कम से कम एक महीना आप पढ़ के ज़रूर देखिए। Okay, thank you.